पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने दिया विवादित बयान हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री मोदी का किया अफमान पी-म को बताया गुजरात का कसाई भुट्टो के इस बयान पर पाकिस्तानियों ने ही उनकी क्लास लगाई पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो की जुबान कितनी जहरीली है ये पूरी दुनिया जानती है जुल्फिकार भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के परिवार से तालुक रखने वाले बिलावल को इतनी तमीज नहीं है कि राजनिती कैसे की जाती है भाशा की मर्यादा क्या होती है पाकिस्तान के पप्पू को ये तक नहीं पता कि राजनितिक मतभेदों को मर्यादित भाशा के तहट ही बया किया जाता है शायद यही वज़ा है कि जिस तरह का आपत्ती जनक बयान बिलावल ने हिंदुस्तान की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को ले कर दिया, खुद पाकिस्तानियों ने उनकी बैंड बजा दिया नफरती और जहरीली जुबान वाले पाक विदेश मंत्री बिलावल भुटो ने भारत की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के खिलाफ बयान देते-देते, यहां तक कह दिया कि गुजरात का कसाई अभी जिन्दा है और वो हिंदुस्तान का पी-म है भुटो के इस बयान के सामने आते ही पूरे भारत में उबाल देखा जा रहा है भाजपानेता सडकों पर उतर कर प्रदर्शन कर रही है और बिलावल को माफी मांगने के लिए कह रही है इतना ही नहीं भारत का पूरा विपक्ष भी इस मामले में पी-म मोधी के पक्ष में आ गया है और पाकिस्तान को जम कर खरी-खोटी सुना रहा है हाल ही में 36 गड के मुख्य मंतरी भूपेश भगेल ने दोटू कह दिया था कि बिलावल का ये बयान निंदनीय है और हम पी-म मोधी के साथ कदम से कदम मिला कर खड़े हैं देखिए बिलावल भूटो बच्चा है और वो जो बयान दिया है उसके निंदा करता हूं और देश के प्रधान मंतरी के बारे में इस प्रकार से कोई बोले तो ये बिल्कुल बरदास्त नहीं है इसके कड़ा प्रतिवाद है नहीं उसके करारा जवाब भी दिया जाना चा छाए और इसके लिए चाहर राजितिक हो चाहर चाहर कुटनितीक हो इसका जवाब दिया जाना चाहिए कंगरिस नेता प्रमो तिवारी भी प्यम के सपोर्ट में आ गए है दिल्चस्प बात ये है कि बिलावल के इस बयान पर फुद पाकिस्तानी भी उन्हें खरी खोटी सुना रही है पाकिस्तान के दिगजों का साफ कहना है कि विदेश मंत्री को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए था भारत में पाकिस्तान के उच्चायुक्त रहे अब्दुल बासित ने बिलावल के बयान को सरासर गलत बताया उन्होंने कहा मैं डिप्लोमेसी के आईने से इसे सही नहीं मानता प्रधान मंत्री, राष्टपती और विदेश मंत्री का इस तरह से कहना डिप्लोमेसी में ठीक नहीं माना जाता है मैं कहूं या कोई आम आदमी कहे तो चल भी जाता क्योंकि लोग आवेश में आकर कह देते हैं लेकिन विदेश मंत्री का इस स्तर पर जाना ठीक नहीं है। सिर्फ अब्दुलबासे थी नहीं पाकिस्तान के कई दिगजों ने ये माना कि बिलावल को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए था। लाहौर के फॉर्मेन क्रिश्टन कॉलेज में प्रोफेसर रहे और पाकिस्तान के बुधी जीवियों में शुमार होने वाले परवेज हुदा बोई ने भी बिलावल के बयान पर उनको घेरा और कहा कि इस तरह के बयान से मुसल्मानों के खिलाफ माहौल बनता है। पाकिस्तान की जानीमानी सुरक्षा विशिशग्या आईशा सिद्गी ने भी कहा कि ये बयान बिलावल की अनुभव हींता को दर्शाता है। बेरहाल मोदी के खिलाफ बयान देकर बिलावल ने खुद के लिए ही परिशानी खड़ी कर ली है। अपने ही देश के लोग उनसे चड़ गए हैं। बेरहाल आपका इस पूरी खबर पर क्या कुछ कहना हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजेगा। जाते जाते एक बार फिर से जहरीले पाक विदेश मंतरी बिलावल भुटो का बयान आपको सुनवाते हैं। चौछ अपने ही लिवड्याओ गाराइट्टास्चर आपका एका बढाएट नहीं हैं। जलन मेंट चौपते हैं। जाते ही लिवड्योर्जा पने में प्रयकोशने हैं। जाने हैं। for the Muslims in India. We're terrorists where there were Muslims in Pakistan and we're terrorists where there were Muslims in India. I'd like to remind the Honourable Foreign Minister or the Minister for External Affairs of India that Osama bin Laden is dead but the Butcher of Gujarat lives and he is the Prime Minister of India. He was banned from entering this country until he became Prime Minister. This is the Prime Minister of the RSS and the Foreign Minister of the RSS. What is the RSS? The RSS draws its inspiration from Hitler's SS. The RSS, I saw yesterday that the Foreign Minister of India with the UN Secretary General inaugurating a statue of Gandhi but if the Foreign Minister of India was being honest then he knows as well as I that the RSS does not believe in Gandhi in the ideology of Gandhi in the manifesto of Gandhi they do not see this individual as the founder of India. They hero-worship the terrorists that assassinated Gandhi. Within India who perpetuates terrorism? Is it Pakistan? Ask the people of Gujarat. They will say it's their Prime Minister. Ask the people of Kashmir. They will say the Butcher of Gujarat is now the Butcher of Kashmir. And I'm not talking about some imaginary past. I'm talking about today. They are not even attempting to wash the blood of people of Gujarat off their hands for their own election campaigns. They have pardoned. Prime Minister Modi and his government have used their authority to pardon. To pardon the men who perpetuated rape against Muslims in Gujarat. Who conducted the gang rape of women in Gujarat. Those rapists those terrorists were freed were pardoned for the Prime Minister of India. of India.